बॉलीवुड एक्टर सलमान खान के घर पर फायरिंग के मामले में पुलिस ने हरियाणा से भी एक शख्स को हिरासत में लिया है। पुलिस के मुताबिक संदिग्ध का संबंध पहले गुजरात से गिरफ्तार किए गए दोनों मुख्य आरोपियों से है और वह घटना से पहले और बाद में लगातार दोनों हमलावरों के संपर्क में था। पुलिस का कहना है कि हिरासत में लिए गए व्यक्ति पर जेल में बंद गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के छोटे भाई अनमोल बिश्नोई से निर्देश लेने का संदेह है। बता दें कि सलमान खान के घर पर फायरिंग के कुछ घंटों बाद ही फेसबुक पर एक पोस्ट किया गया था, जिसमें दावा किया गया कि इस पोस्ट में लॉरेंस बिश्नोई के छोटे भाई अनमोल बिश्नोई ने सलमान के घर पर फायरिंग की जिम्मेदारी ली है। अब तक की जांच में पुलिस को इस बात के संकेत मिले हैं कि वारदात को अंजाम देने के लिए हमलावरों को लॉरेंस गैंग ने हायर किया था। बता दें कि 14 अप्रैल को सलमान खान के बांद्रा स्थित घर पर फायरिंग की गई थी। इसके बाद पुलिस ने इस मामले में दो हमलावरों sagar pal और विक्की गुप्ता को हिरासत में लिया था। बताया जा रहा है कि दोनों हमलावर पकड़े गए संदिग्ध को अपनी गतिविधियों के बारे में जानकारी दे रहे थे। वारदात को अंजाम देने के बाद सागर और विक्की ने मुंबई छोड़ दिया। दोनों यहां से गुजरात के भुज चले गए थे। उन्होंने सूरत के पास मोबाइल फोन का सिम कार्ड बदल दिया था। पुलिस को परेशान करने के लिए वे बार-बार मोबाइल फोन बंद कर देते थे, लेकिन जिस नंबर पर वह कॉल कर रहे थे वह एक ही था। पुलिस के मुताबिक जल्द ही संदिग्ध का पता लगा लिया गया और उसे हरियाणा में पकड़ लिया गया। उसे मुंबई लाया गया और उससे पूछताछ की गई, लेकिन अभी तक उसे गिरफ्तार नहीं किया गया है। पुलिस ने पहले दावा किया था कि सागर और विक्की को खान के घर पर शूटिंग के लिए लगभग एक लाख रुपए दिए गए थे। बाकी की रकम काम के बाद देने का वादा किया गया था।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।